So hello students, again welcome on my YouTube channel. आज हम बात करेंगे economics के नाइन चैप्टर की, that is national income. So हमने ना बहुत बार पढ़ लिया होगा, एसएस में पढ़ा होगा इसके पहले, और बहुत सारे हर जगह टॉपिक में देखेंगे national income, national income, per capita income, ये सब बहुत सारी चीज़ें हमने पढ़ लिया होगा। लेकिन हमें ये आज पता चलेगा कि national income actually economics का टॉपिक है और इकोनॉमिक के अंदर बहुत हेल्प करता है। देखो, जो तुम्हारा इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट है ना, वो दो मेन पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक को बोलते हैं माइक्रो economics, एक को बोलते हैं macroeconomics. Microeconomics में जो इकोनॉमिक प्रिंसिपल्स होते हैं ना, डिमांड, सप्लाई और बहुत सी चीज़ें होती है, इक्विलिब्रियम पॉइंट, ये सब उसके अंदर आता है माइक्रो में। और मैक्रो में poverty, unemployment, national income, per capita income, ये सब चीज़ें मैक्रो में आती है। माइक्रो एंड मैक्रो दो टाइप का इकोनॉमिक होता है। हम national income को तुम लोग ना, अगर जनरली मैं बोलूँ तो national income को तुम ये समझ सकते हो कि national income क्या है, अपनी ही कंट्री का एक बैलेंस शीट समझ लो। पता है ना, अकाउंट्स करते हो, बैलेंस शीट क्या बताता है, कितना प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है, कैपिटल कितना है, ओवरऑल जो मेन मेन इन्फॉर्मेशन है वो बैलेंस शीट में आ जाती है। सो अपनी कंट्री का अगर कोई बैलेंस शीट है तो वो कौन है, national income. अगर कंट्री का national income बढ़ रहा है तो ऑफकोर्स ही बात है कि कंट्री बढ़ रही है, कंट्री डेवलप हो रही है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है कंट्री का। और वहीं पे अगर कंट्री का national income कम हो रहा है तो इसका मतलब कंट्री का इकोनॉमिक डेवलपमेंट कम हो रहा है या धीरे-धीरे हो रहा है डेवलपमेंट, लेकिन उतने स्पीड से नहीं हो रहा है। तो ये एक इंडिकेटर भी है कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट कंट्री का कैसा हो रहा है, वो हमें बताता है कौन, national income. अब economics national income को क्या बोलता है वही इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी तक तो जो मैंने बताया वो जनरल फॉर्म में national income को क्या बोलते हैं वो है आया। Now next one is economic national income को क्या बोलता है, तो <clears throat> generally हम ये समझते होंगे कि देखो हमने तीन सेक्टर के बारे में पढ़ा है, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्सरी या सर्विस सेक्टर, ये तीन सेक्टर के बारे में पढ़ा है। इसके अलावा कोई सेक्टर है क्या? नहीं है ना। तो अगर इन तीन सेक्टर के टोटल एक साल में लोग जितना भी चीज़ें बेचते हैं, कोई भी गुड्स और सर्विस, इनकी जो भी इनकम आती है उसको हम क्या बोलते हैं, national income. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं प्राइमरी सेक्टर से कोई चीज़ें बेच रहा हूँ एक साल में तो मुझे एक्स वाई जेड इनकम आ रही है। सेकेंडरी सर्विस, मैं सेकेंडरी सेक्टर से कोई चीज़ भेज रहा हूँ तो मुझे एक्स वाई जेड इनकम आ रही है, और सर्विस सेक्टर से भी मैं कोई चीज़ भेज रहा हूँ तो मुझे एक्स वाई जेड इनकम आ रही है। तो अगर मैं वो एक साल का, हाँ, तो अगर वो तीनों को प्लस कर दूँ तो मुझे national income मिल जाएगा कि नहीं? ये एक जनरल फॉर्म है, इसको भी तुम national income बोल सकते हो, ऐसा नहीं है कि इसको नहीं बोल सकते हो, इसको भी बोल सकते हो। बट economics कोई चीज़ें, मतलब economics के अंदर डीप में पूरा जाना होता है कि एक्चुअली उसका मतलब क्या होता है, ठीक है।
तो तुम ना बहुत सारे मेथड से, बहुत सारे टेक्निक से तुम national income income को काउंट कर सकते हो। सबसे पहले तो अल्फ्रेड मार्शल आए हैं और उन्होंने एक अलग सा डेफिनेशन दे दिया है national income का, ठीक है। उनका डेफिनेशन किसके ऊपर बेस्ड है? मेन प्रोडक्शन के ऊपर। किसके ऊपर? प्रोडक्शन के ऊपर। आप जब पढ़ोगे ना डेफिनेशन तो आपको समझ में आएगा। देखो उनके कहने का मतलब क्या है कि अगर एक बिजनेस है ना कोई भी, अगर एक बिजनेस अपना जो रिसोर्सेस है, नेचुरल रिसोर्सेस, उसका यूज़ करके जो भी फिजिकल और नॉन फिजिकल प्रोडक्ट बनाता है ना, प्रोडक्ट प्रोड्यूस करता है ना, उसी को बोलते हैं national income, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इनका डेफिनेशन क्या बोल रहा है, वापस से सुनना। एक बिजनेस पूरे साल में नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ करके जो भी गुड्स और सर्विस बनाता है उसको बोलते हैं national income, जो प्रोड्यूस करता है गुड्स और सर्विस, ठीक है। इनका जो मेन डेफिनेशन है वो प्रोडक्शन पे है और इन्होंने लिखा है फिजिकल और नॉन फिजिकल, मतलब फिजिकल मतलब गुड्स, नॉन फिजिकल मतलब सर्विस, ठीक है। अब इन आप सोचोगे सर national income कैसे हुआ, वो तो खाली गुड्स बना रहा है ना, मतलब वो जितना गुड्स बना रहा है वो तो बेचेगा ही मार्केट में, और बेचेगा तो इनकम निकलेगी। तो उनके हिसाब से इन्होंने national income बोला है अल्फ्रेड मार्शल ने। आया समझ में? क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा what is the definition of national income by Alfred Marshall या definition of, uh, national income based on production method, तो दोनों में यही आएगा। आया समझ में? Now next one, एक ने दिया तो दूसरा क्यों पीछे रहेंगे। इरविंग फिशर जी आए हैं, उन्होंने भी एक डेफिनेशन दिया है। उनका डेफिनेशन कंजप्शन के ऊपर बेस्ड है, मतलब मेन सपोर्ट क्या है, कंजप्शन। वो क्या बोलते हैं, अगर एक कंट्री है, उस कंट्री के लोग पूरे एक साल में जितना भी गुड्स और सर्विस कंज्यूम करते हैं उसको बोलते हैं national income. बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं सुनना, एक कंट्री है, एक कंट्री में एक साल में जो कंट्री के लोग हैं वो कितना सारा गुड्स और सर्विस यूज करते हैं, कंज्यूम करते हैं, उसको बोलते हैं national income. वो अगर कोई भी गुड्स और सर्विस कंज्यूम करेंगे तो उसके बदले पैसे देंगे, और पैसे, पैसे ही इनकम हुए ना national income टोटल। तो इनका डेफिनेशन किसके ऊपर बेस्ड है, कंजप्शन के ऊपर। आया समझ में? Third one is A C Pigou, इनका डेफिनेशन मनी के ऊपर बेस्ड है। ये क्या बोलते हैं, national income क्या होता है, जो भी गुड्स और सर्विस मैंने बेचा मार्केट में, जो भी गुड्स और सर्विस मैंने बेचा सामने वाले को, उसका पेमेंट जो मुझे पैसे में हुआ ना, वही क्या है हमारा टोटल national income है। मतलब इनके कहने का मतलब है कि जो भी गुड्स और सर्विस मैंने मार्केट में बेचा या निकाला, उसके सामने मुझे जो भी पैसे मिले ना फिजिकल फॉर्म में पैसे, कैश मनी, उसी को टोटल को क्या बोलते हैं, national income. इनका जो डेफिनेशन है वो मनी बेस्ड है, मतलब ये, ये नहीं देख रहे हैं कि हाँ वो पैसा उधारी है या जो है, जो मेरे को पैसा मिला फिजिकली फॉर्म में, जो मेरे हाथ में पैसा मिला मेरे को तुरंत, वही क्या होगा, national income होगा। आया समझ में? अब इनके डेफिनेशन से हमें कुछ चीज़ें पता चलती है national income के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है।
देखो national income ना एक साल का निकाला जाता है, ठीक है। Second point is national income में खाली फाइनल प्रोडक्ट और सर्विस ही कंसीडर किया जाता है। ये पॉइंट याद रखना आगे भी बहुत ज़रूरी है। ये पांचों पॉइंट जो भी है ना, ये बार बार आगे इंफॉर्मेशन आएगा और आपको फिर ये याद रखना पड़ेगा। तो फाइनल प्रोडक्ट जो पूरा बन गया होता है वही प्रोडक्ट, और जो पूरी फाइनल सर्विस होती है वही कंसिडर्ड होती है। मीडियम या इंटरमीडिएट प्रोडक्ट कंसिडर्ड नहीं होता है। national income में मॉनेटरी वैल्यू ही ली जाती है। मॉनेटरी मतलब जिसको हम गिन सकते हैं, जिसको जो कैश है ना वही होता है national value. National value numbers में आती है national income. आया समझ में? national income में से national income कैसे मिलती है, प्रॉफिट कैसे मिलता है आपको? जब आप सारे जो भी एक्सपेंस है वो हटा देते हो तब आपको क्या मिल जाता है? प्रॉफिट मिलता है ना, नेट प्रॉफिट। वैसे ही सारे जो भी इनकम है नेशन की, उसमें से जो भी खर्चा है ना कंट्री का, वो अगर माइनस कर दोगे, यहाँ पे डेप्रिसिएशन का मतलब होता है खर्चा, कोई भी खर्चा, ठीक है। तो अगर कोई भी खर्चा तुम माइनस कर दे रहे हो तुम्हारी इनकम में से, तो तुम्हें क्या मिल जाएगा? नेट इनकम या फिर national income. देखो जो गुड्स और सर्विस प्रोड्यूस होता है और कंज्यूम होता है वही national income के अंडर में आता है। आया समझ में? जो गुड्स और सर्विस कंज्यूम होता है, प्रोड्यूस होता है, वो national income के अंदर में आता है। Now next one is national income और नेशनल प्रोडक्ट। हम national income देख के आए, पहला क्या देखा हमने national income के बारे में कि तीनों सेक्टर का एक साल में जो भी इनकम आ रहा है उसको प्लस करेंगे तो हमें मिलेगा national income. यहाँ पे national income का दूसरा एक मेथड दिया है। क्या है national income, कैसे गिन सकते हैं? देखो इनकम कौन कौन सी आ सकती है एक साल में। किसी को मैंने कोई चीज़ दे दी है तो उसका भाड़ा आएगा, अगर मैं भाड़े पे कोई चीज़ दूंगा, एक इनकम ये हुई। एक इनकम मेरा, मैं कहीं काम करता हूँ मेरे को वेजेस या सैलरी मिल रही है। एक इनकम मैंने कहीं इन्वेस्टमेंट किया है उसके ऊपर इंटरेस्ट मिल रहा है, और एक इनकम हो गया प्रॉफिट। इसके अलावा कोई इनकम होती है क्या? नहीं होती। तो यही यही चार इनकम होता है ना सबके लिए। तो यही चार, कोई प्रॉफिट कमाता है, कोई वेजेस कमाता है, कोई इंटरेस्ट कमाता है, तो कोई रेंट कमाता है। ये चार के अलावा कोई इनकम होती है क्या? नहीं होती है। तो इसको क्या बोलते हैं? इन चारों को मैं प्लस कर दूंगा तो वो भी national income होगा कि नहीं? मीन्स एक कंट्री का एक साल का पूरा रेंट का इनकम, वेजेस का इनकम, इंटरेस्ट का इनकम या प्रॉफिट का इनकम प्लस कर दूं मैं तो मुझे क्या मिल जाएगा? National income. इसका भी डेफिनेशन लिखने की कोई जरूरत नहीं है। अगर डेफिनेशन पूछा आप ये लिख दोगे ना, national income equals to rent plus wages plus interest plus profit, तो वो भी सही होगा। आया समझ में? Next one point is national product. National product क्या होता है? देखो जो हमने वो पहले देखा था ना कि हमारे तीन सेक्टर होते हैं, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रीज और सर्विस सेक्टर। इन तीनों सेक्टर में से जो पूरे साल में प्रोड्यूस होता है ना उसको बोलते हैं नेशनल प्रोडक्ट।
जैसे कि एग्रीकल्चर में पूरे साल में इतने प्रोडक्ट प्रोड्यूस हुए थे, ठीक है, इंडस्ट्रीज में पूरे साल में इतने प्रोडक्ट प्रोड्यूस हुए थे और सर्विस सेक्टर में पूरे साल में इतने प्रोडक्ट प्रोड्यूस हुए थे। उन तीनों को प्लस करेंगे तो जो टोटल प्रोडक्ट निकलेगा ना उसी को क्या बोलते हैं, नेशनल प्रोडक्ट। याद रखना, तीनों सेक्टर के एक साल के एक कंट्री के जो भी प्रोडक्शन होता है उस पूरे टोटल प्रोडक्ट को क्या बोलते हैं, नेशनल प्रोडक्ट। आया समझ में? Now next one is, उसी में अब ध्यान से एक मेरी बात सुनना, नेशनल प्रोडक्ट अगर आप बनाओगे तो उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? देना पड़ेगा ना। अब टैक्स तो तुम अपनी जेब से दोगे नहीं, तो तुम क्या करोगे, प्राइस बढ़ा दोगे। जब भी तुम प्राइस बढ़ा दोगे तो मुझे साफ-साफ सोच के ही चीज़ बताना कि national income ज़्यादा बड़ा होगा या नेशनल प्रोडक्ट ज़्यादा बड़ा होगा। ऑफकोर्स ये बात है national income बड़ा होगा, क्योंकि नेशनल प्रोडक्ट जो तुमने बनाए हैं उसको बेचना है और उस पर टैक्स लगेगा तो तुम प्राइस हाई रखोगे, तो प्राइस जो तुमको सामने वाला पे करेगा वही तो तुम्हारा national income होगा। इसलिए national income हमेशा नेशनल प्रोडक्ट से ज़्यादा होता है, national income हमेशा नेशनल प्रोडक्ट से ज़्यादा होता है। आया समझ में? ये जो चैप्टर है ना ये बहुत ईजी है, बस आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि what is the concept in it, ठीक है। Now next one is circular flow of national income. देखो ये मैं अभी एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि इसके लिए ना मेरे को एक पर्टिकुलर वीडियो बनानी पड़ेगी जो मैं परसों तक आपको दे, दे दूंगा, because इसके अंदर क्या है कि पूरा वो वीडियो खाली इस टॉपिक के लिए ही रहेगा, circular flow of national income, इसलिए यहाँ पे वो मैं टॉपिक जो है ना वो स्किप कर रहा हूँ। आ रहा है समझ में? ठीक है, तो आगे चलते हैं हम। देखो जीडीपी क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये कॉन्सेप्ट है national income के अंदर। जीडीपी, एनडीपी, जीएनपी, एनएनपी, ये चारों बहुत ज़रूरी है। हमने बहुत बार न्यूज़ में सुना होगा जीडीपी ये हो गया, एनएनपी ये हो गया, हमें कुछ पता नहीं चलता, खाली फुल फॉर्म जानने से चीज़ें नहीं पता चल जाती, कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। देखो जीडीपी क्या होता है, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। इसके अंदर होता क्या है, जो भी national income होती है ना, देखो गुड्स और सर्विस जो आपके कंट्री के सिटीज़न के द्वारा प्रोड्यूस हो रही हो आपकी कंट्री में ही, या कोई फॉरेन, फॉरेन सिटीज़न आके प्रोड्यूस कर रहा हो, उसको बोलते हैं ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। फिर से याद रखना, अगर आपकी कंट्री के अंदर कोई भी कंट्री का आदमी कोई गुड्स और सर्विस प्रोड्यूस कर रहा है, या फिर आपकी कंट्री के ही अंदर कोई फॉरेन सिटीज़न आके कोई गुड्स और सर्विस प्रोड्यूस कर रहा है, उन सबको टोटल करके क्या बोलेंगे, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट आ रहा है समझ में? मतलब आपकी कंट्री के ही अंदर होना चाहिए, चाहे वो कंट्री का खुद का बंदा करे कोई भी प्रोडक्ट बनाए, या फिर कोई फॉरेन का बंदा भी आए लेकिन आपकी कंट्री के अंदर ही वो प्रोडक्ट बनाएगा, तो वो पूरा कहाँ कैलकुलेट होगा, किसके अंडर में? जीडीपी के अंडर में कैलकुलेट होगा। इंपॉर्टेंट फैक्टर्स क्या होता है यहाँ पे ना, देखो वही चीज़ है कि यहाँ पे मेनली जो है कोई भी प्रोडक्ट है ना, फाइनल प्रोडक्ट जो भी गुड्स प्रोड्यूस हो रहा है अपनी कंट्री के अंदर, हाँ कंट्री के बाहर नहीं, चाहे वो कंट्री का बंदा कर रहा हो या कोई दूसरी कंट्री का बंदा आके हमारे कंट्री में बिजनेस कर रहा हो, वो सारे प्रोडक्ट को जीडीपी बोलेंगे। आया समझ में? नाउ नेक्स्ट पॉइंट इज, देखो अब जीडीपी क्या है, जीडीपी के अंदर जो भी इनकम आ रही है वो अपनी बाउंड्री, कंट्री के बाउंड्री के अंदर से ही आएगी, कोई फॉरेन इनकम तो नहीं आएगी, कोई फॉरेन कंट्री से कोई इनकम नहीं आएगी। तो वही बताया है कि जो फॉरेन कंट्री का जो इनकम है वो इसके अंदर कंसिडर्ड नहीं होता है, वो तो ठीक है हमको पता है। मैंने क्या बोला, फॉरेन का बंदा आके बिजनेस करेगा आपकी कंट्री के अंदर, तो आपका कोई फॉरेन इनकम आएगा नहीं, तो इसके लिए यहाँ पे फॉरेन इनकम कंसिडर्ड नहीं होती। थर्ड पॉइंट इज, देखो जीडीपी किस यूज़ में आता है, जीडीपी जीडीपी यूज़ में आता है कि इकोनॉमिकली कितना प्रोग्रेशन हुआ लास्ट ईयर से इस ईयर में कितना प्रोग्रेशन हुआ इकोनॉमिकली, और <clears throat> कितना हमें और करने की ज़रूरत है, इस ये सब जीडीपी हमें बताता है। Now next one is NDP. देखो एन एन एनडीपी का मतलब क्या होता है, देखो आप जब कोई चीज़ प्रोड्यूस करते हो तो क्या आपका खर्चा नहीं लगता? बहुत सारे खर्चे लगते हैं ना। आप कैपिटल का यूज़ करते हो, आप मशीन का यूज़ करते हो, बिल्डिंग का यूज़ करते हो, अलग अलग इक्विपमेंट्स का यूज़ करते हो। कभी कभार तो टेक्नोलॉजी में भी बहुत जल्दी चेंजेस आता है तो उसको रिप्लेस करना भी बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, खर्च होता है प्रोडक्ट कोई भी चीज़ प्रोड्यूस करने में। तो जब भी आप खर्चे को हटा दो, किसमें से, आपके पास जीडीपी है, जीडीपी में से जितने भी खर्चे हैं उसको हटा दो तो आपको क्या मिलेगा फिर? जीडीपी में से जितने खर्चे हैं उसको हटा दोगे तो आपको क्या मिलेगा? नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मतलब एनडीपी। यहाँ पे डेप्रिसिएशन का मतलब होता है सारे खर्चे, ठीक है, सारे खर्चे जितने भी खर्चे हैं वो अगर आप हटा दो एन ये जीडीपी में से तो आपको क्या मिलेगा? एनडीपी। याद है ग्रोस प्रॉफिट आता है, ग्रोस प्रॉफिट में से सारे एक्सपेंस डेप्रिसिएशन हटा दो तो आपको क्या मिलेगा? नेट प्रॉफिट। वैसे ही ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में से जितने भी एक्सपेंस या डेप्रिसिएशन होते हैं एक साल के, वो आप उसको हटा दोगे, उसमें से माइनस कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा? नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। आया समझ में? अभी ये दोनों ही कॉन्सेप्ट समझो, इतने डीप में मत जाओ। सो आई होप कि आपको अभी तक जो भी मैंने टॉपिक समझाया है वो अच्छे से समझ में आया होगा। ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चैप्टर भी है। तो प्लीज़ आपको अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी आपको कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक पे डाउट हो तो आप कमेंट कीजिए, मुझे बताइए, ताकि मैं उसको फिर से एक्सप्लेन कर सकूँ, आपकी हेल्प कर सकूँ। प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और दूसरों की मदद कीजिए। Okay, thank you.